नमस्कार MV health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं ढेर सारी जानकारी और आपके लिए ही वीडियोस बनाते हैं और यह आपके फ़ायदे के लिए ही होती हैं। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। दोस्तों, हमारी स्किन दाग धब्बों वाली ना हो और हमारी स्किन साफ़ सुथरी बनी रहे, इसलिए अपने चेहरे को अवश्य साफ़ करें। परंतु अक्सर यह देखा गया है कि लोग अपना चेहरा धोने के लिए तरह तरह के साबुन और बाज़ार में फेसवाश आते हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं और अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा फेसवाश उनके लिए सही है या नहीं है। बाज़ार में मौजूद सभी तरह के फेसवाश में केमिकल का इस्तेमाल होता है, फिर चाहे वो किसी तरह के दावे करें या हमारे स्किन के लिए हानिकारक ही होता है। इसलिए अगर कई बार स्किन सेंसिटिव होती है तो तरह तरह के फेसवाश और साबुन का इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए और हमारे चेहरे पर एलर्जी, रिएक्शन और पिंपल जैसी समस्याएँ हो जाती हैं और जिन लोगों को यह सूट भी हो जाते हैं तो लंबे समय तक इसका यूज करना महँगा पड़ता है। साथ ही खासकर उन लोगों के लिए जिन लोगों की स्किन सेंसिटिव या एक्ने प्रॉब्लम होती है। इसलिए दोस्तों, आज हम जानेंगे घर पर ही पूरी तरह प्राकृतिक और केमिकल फ्री फेसवाश कैसे बनाया जाए, जो कि आपके चेहरे की स्किन को गोरा, चमत्कार और सेहतमंद बना के रखेगा। और साथ ही जिन लोगों को पिंपल या दाग धब्बे होते रहते हैं उनको भी पिंपल, कील मुहासों की समस्या से छुटकारा दिलाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज हम दो तरीके के फेसवाश बनाएंगे। सबसे पहला हमें जिसकी जरूरत पड़ेगी वो है aloe vera gel, neem, green tea, vitamin E capsules, पुदीना के अर्क की। इसे आप बिना ग्रीन टी और मिंट के अलावा भी बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें जरूरत होगी नीम के पानी की। नीम के पानी को बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन लें, पानी को अच्छी तरीके से उबाल लें और फिर अच्छे तरीके से धुले हुए नीम के पत्ते को उबलते हुए पानी में डालें। फिर इसे कम से कम पाँच मिनट तक और उबालें। इसके बाद इसका कलर हरा हो जाएगा और फिर इसे ठंडा कर कर छान लें। इसके बाद एक कप नीम के पानी में दो से तीन चम्मच एलोवेरा जेल को मिक्स करें और फिर इसमें विटामिन ई के कैप्सूल को फोड़कर इसके अंदर उसका ऑयल मिलाएं और फिर इसके बाद इसमें तीन से चार मिनट एक्सट्रैक्ट की डालें और इसमें हम ग्रीन टी मिलानी है। और उसके लिए पहले आधा कप गुनगुने पानी में एक छोटा चम्मच ग्रीन टी को डालकर ठंडा होने तक रख दें। अगर आपके पास टी बैग वाली ग्रीन टी है तो आप उसके अंदर की ग्रीन टी को निकालकर इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बाद पानी के साथ ही ग्रीन टी को इसके अंदर मिला दें और फिर फेसवाश तैयार हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप चाहें तो झाग के लिए एक से दो चम्मच बेबी वॉश किसी भी कंपनी का मिला सकते हैं। बेबी वॉश बच्चों को नहलाने का लिक्विड साबुन होता है। इसमें बेबी वॉश का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यह बच्चों की त्वचा के लिए बना हुआ होता है और इसमें हानिकारक केमिकल नहीं होते हैं, इसलिए आप ज्यादा या कम इस्तेमाल में कर सकते हैं। इसके बाद इस बने हुए फेसवाश को आप किसी साफ कंटेनर में रख लें और रोजाना इसे चेहरा धोने के लिए साफ करें। जी हाँ दोस्तों, जिन भी लोगों के फेस पर पिंपल एक्ने की समस्या है उनकी यह सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी और साथ ही चेहरा भी साफ हो जाएगा।
सेंसिटिव स्किन और कील मुहासों वाली त्वचा के लिए यह बहुत ही कारगर होता है। इसका इस्तेमाल एक दिन में दो से तीन बार किया जा सकता है। इस फेसवाश को बनाने के लिए जो सामान आप बाहर से खरीद कर लाएंगे वह आपको ज्यादा महंगा भी नहीं पड़ेगा और साथ ही में आपको बहुत अधिक मात्रा में काफी बार फेसवाश बना पाएंगे। इसके अलावा चेहरे को गोरा तथा चमकदार बनाने के लिए एक और फेसवाश है जिसे आप घर में भी बना सकते हैं। इसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी शहद, गुलाब जल, ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून का तेल, सोडा और एलोवेरा जेल की। इस फेसवाश में भी हम एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि यह हमारे चेहरे की स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है और यह ज्यादातर लोगों की त्वचा पर आसानी से सूट हो जाता है। इसके लिए हमें एक कप पानी को बॉईल करना है। ऐसा करने से पानी पूरी तरीके से साफ हो जाता है और उसके बाद इसे ठंडा कर कर उसके अंदर खाने वाला सोडा मिलाएं। उसके अंदर पाँच से छह चम्मच गुलाब जल का पानी डालें और इसमें दो से तीन चम्मच शहद को मिक्स करना है। फिर इसमें दो चम्मच जैतून का तेल का इस्तेमाल करें और इसमें तीन से चार चम्मच एलोवेरा जेल मिला दें और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। उसके बाद यह फेसवाश भी तैयार हो जाएगा। इसमें भी आप चाहें तो झाग के लिए किसी भी कंपनी के बेबी वॉश का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। दोस्तों, इस फेसवाश से अपना सुबह शाम चेहरा धोएं। यह मदद करता है हमारे चेहरे में जमी सारी गंदगी को साफ करने में और साथ ही यह हमारे चेहरे के रंग को निखार कर उसमें चमक प्रदान करता है। कुछ लोग बाहर से घर आने के बाद अपना चेहरा ठीक से धोते भी नहीं है, जिससे गंदगी चेहरे पर ही जमा रहती है और यह हमारे चेहरे पर हुए कील मुहासे की प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाती हैं। इसलिए रोजाना सोने से पहले चेहरे को अवश्य साफ करना चाहिए। इससे लंबे समय तक हमारी त्वचा स्वस्थ बनी रहती है। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूले और मेरी इस वीडियो को लाइक आप अवश्य करें।